Welcome everyone. आज हम लोग यूनिट टेन में आखिरी पार्ट करेंगे जो कि होगा आपका रैंकिंग के बारे में। तो इससे पहले हम लोग ने इंस्टीट्यूशंस के बारे में पढ़ा था कि कॉलेजेस बनाए गए, सेंट्रल गवर्नमेंट के कॉलेजेस बनाए गए, पर अभी एक प्रॉब्लम बाकी था जो कि कॉलेजेस के रैंकिंग सिस्टम के बारे में था। तो कॉलेजेस को रैंकिंग देने के लिए डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन बनाए गए, उनमें से सबसे पहला है नैक, फिर है एनबीए, एग्रीकल्चरल बोर्ड, एनसीईआरटी ये स्कूल के लिए है, और सीबीएसई, ये दोनों आपके स्कूल के ऑर्गेनाइजेशंस है, इनके बारे में भी हम लोग देख लेंगे। मेनली जो रैंकिंग सिस्टम्स है ये है नैक, एनबीए और एग्रीकल्चरल बोर्ड। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। अगर इस लेक्चर का आपको PDF चाहिए तो फिर आप टेलीग्राम चैनल Impaticca Klasse से वहाँ पर ज्वाइन करके, ये Telegram Group को ज्वाइन करके फिर आप PDF फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर मैं नीचे लिंक दे दूंगा इस टेलीग्राम चैनल के लिए, वहाँ से जाके भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे नैक के बारे में। तो नैक अगर बताया जाए तो पहले आपने देखा कि गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस बनाए गए थे, अब उनको रैंकिंग देना है। तो जब नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन 1986 बनाया गया, उस टाइम हमारे प्राइम मिनिस्टर थे राजीव गांधी। तो नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन जब बनाया गया 1986 में, तब रैंकिंग के ऊपर ध्यान दिया गया कि हर एक कॉलेज को रैंकिंग मिलना चाहिए। उसके लिए सबसे पहले बनाया गया नैक। नैक का फुल फॉर्म क्या है? तो national assessment and accreditation council. इसको बनाया गया ताकि जितने भी इंडिया में ऑटोनॉमस कॉलेजेस है, जो कि आपके टेक्निकल कॉलेजेस नहीं है और यूनिवर्सिटीज है, इनको रैंकिंग दिया जा सके, ताकि जो स्टूडेंट्स है वो समझ पाए कौन सा कॉलेज कौन से लेवल पे है और कहाँ पर हम लोग को एडमिशन लेना चाहिए। तो नैक जो गवर्नमेंटल बॉडी है, इसको पावर दिया गया है 1994 में, और इसके जो हेडक्वार्टर्स है वो है आपके बेंगलुरु में, या फिर बेंगलोर में इसका हेडक्वार्टर सेटअप किया गया। तो नैक जैसा मैंने बताया कि जितने भी आपके यूनिवर्सिटीज है, कॉलेजेस है, उनके रैंकिंग देखते हैं। इनको कौन बनाएगा? यूजीसी। यूजीसी क्या है? यूनिवर्सिटी ग्रांट्स काउंसिल और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, इन दोनों ने मिलके बनाया था आपका नैक। और जितने भी कॉलेजेस है इंडिया में, ऑटोनॉमस कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज है, सभी को रैंकिंग देते हैं नैक। तो आप एडवर्टाइजमेंट में भी देखोगे, कोई कॉलेज जब एडवर्टाइजमेंट करता है वो ज़रूर अपना नैक का रैंकिंग बताता है, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है कि वहाँ पर कितने स्टूडेंट्स जाएंगे।
अभी हम लोग ने पढ़ा है कि रैंकिंग दिया जाएगा। अब ये किस बेसिस पे रैंकिंग दिया जाएगा? जैसे देखिए, मान लीजिए हम लोग जब स्कूल में पढ़ाई करते हैं या फिर कॉलेज में कॉलेज में भी पढ़ाई करते हैं, तब क्या होता है, हम लोग का सब्जेक्ट होता है। सब्जेक्ट में सब्जेक्ट नॉलेज हम लोग को कितना है उसके ऊपर हम लोग को मार्क्स दिया जाता है, उसी मार्क्स के बेसिस के ऊपर हम लोग को मिलता है रैंक। सबके साथ कंपेयर किया जाता है और उसी के बेसिस के ऊपर मिलता है रैंक। तो ये कौन-कौन से सब्जेक्ट होंगे या कौन-कौन से आपके कह सकते हैं यहाँ पर क्राइटेरिया होंगे जिसके बेसिस के ऊपर ये रैंकिंग डिसाइड किया जाएगा। तो नैक ने सेवन क्राइटेरियाज रखा जिसके ऊपर आपका ये डिसाइड किया जाएगा। पहला है आपका करिकुलम। करिकुलम का मतलब क्या हो गया कि कॉलेजेस में कैसा पढ़ाई किया जाता है, क्या सिलेबस रहता है, कैसा एक ओवरऑल डेवलपमेंट किया जाता है, इसी को कहा जाता है करिकुलम। कॉलेजेस में टीचिंग कैसा है, कैसे पढ़ाया जाता है, एक्स्ट्रा क्लासेस होते हैं कि नहीं होते हैं, जिन्हें कोई डाउट सेशन चाहिए होता है वो सब पढ़ाए जाते हैं कि नहीं, ये सब हो गया आपका टीचिंग। फिर आता है आपका रिसर्च। रिसर्च के लिए फैकल्टी कितने हैं, पीएचडी स्टूडेंट्स कितने, कितने स्टूडेंट्स उनके पास नेट पास करने के बाद कॉलेज ज्वाइन कर रहे हैं या फिर JRF से ज्वाइन कर रहे हैं, वो कितना रिसर्च पेपर पब्लिश करते हैं एवरी ईयर, ये सब कुछ देखा जाता है। फिर आता है इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब कॉलेज कैसे है, क्लासेस कैसे है, हॉस्टल है कि नहीं, या फिर हॉस्टल के फैसिलिटीज क्या है, ये सब आ जाता है आपका इंफ्रास्ट्रक्चर में। फिर आते हैं स्टूडेंट सपोर्ट पे। स्टूडेंट सपोर्ट में देखा जाता है कि स्टूडेंट्स को लोन दिया जा रहा है कि नहीं, कोई एजुकेशनल लोन चाहिए तो उसे दिया जा रहा है कि नहीं, कोई इमरजेंसी अगर स्टूडेंट की हो गई तो उसे कोई फाइनेंशियल क्राइसिस में हेल्प मिलेगा कि नहीं, एंटी रैगिंग कमेटी सही जगह पे है, यह सब होता है आपका स्टूडेंट सपोर्ट। फिर आते हैं leadership and governance. Leadership and governance में मेनली ये देखा जाता है कि कोई कॉलेज कितने अच्छे तरीके से प्लेसमेंट करवा पा रहा है, कोई कॉलेज का रेप्यूटेशन कितना है, कोई कॉलेज किसी स्टूडेंट को कहाँ कहाँ पर प्लेस कर सकता है। जैसे कि मान लीजिए कोई स्टूडेंट है वो आईआईटी से पास आउट किया है, तो बहुत सारे जगहों में यही बोलना काफ़ी होता है कि मैंने आईआईटी से पास आउट किया है, तो ये दिखाता है लीडरशिप एंड गवर्नेंस। फिर आते हैं इनोवेटिव प्रैक्टिस पे। इनोवेटिव प्रैक्टिस आपको पता है कि बहुत जगहों पे आपका फेस्टिवल्स होता है, फेयर्स होता है, विलेज डेवलपमेंट्स में गवर्नमेंट काम करते हैं, कॉलेजेस काम करते हैं। जैसा आप देखेंगे बहुत सारे आईआईटी, एनआईटी ये सब आपकी ओपन सोर्स लर्निंग क्रिएट करते हैं। तो ये सब हो गया आपका इनोवेटिव प्रैक्टिस। तो ये सेवन क्राइटेरियाज पे one two three.
four, five, six, seven. इन सेवन क्राइटेरियाज पे आपका जज किया जाता है कि कौन से कॉलेज को कौन सा रैंकिंग दिया जाएगा। अब ये सब तो डिसाइड हो गया। अब देखा जाता है कि इनमें से आपका कितना पॉइंट सिस्टम होता है। मैक्सिमम जो पॉइंट होता है वो होता है आपका फोर। जो मैक्सिमम पॉइंट्स दिए जाते हैं वो होता है आपके फोर, और जो मिनिमम पॉइंट होता है वो होता है आपका टू। तो ये पॉइंट सिस्टम होता है नैक के तरफ से। तो इसे याद रखना काफी आसान है। आप समझ लीजिए जो एक्सट्रीम पॉइंट्स होते हैं जैसे कि ए प्लस प्लस और बी प्लस प्लस, ये आपके पॉइंट टू फाइव के डिफरेंस रखते हैं। यहाँ पर भी और बी प्लस प्लस में भी point two five one five. तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सारे जो पॉइंट सिस्टम है वो सब पॉइंट टू फाइव। देखिए इसका एक्सट्रीम वैल्यू क्या है 51, इसके एक्सट्रीम वैल्यू क्या है 75। तो आप जितना भी देखेंगे 51 और 75 तब पॉइंट टू फाइव का डिफरेंस है। तो अगर आपका प्लस रहेगा, चाहे ए प्लस रहे या बी प्लस रहे, आपका पॉइंट टू फाइव का डिफरेंस होता है दोनों वैल्यूज में। और अगर कोई प्लस नहीं रहा, ए रहा या फिर ओनली बी रहा, जैसे आपके मार्क्स में दिया हुआ है ओनली ए या फिर ओनली बी, तो फिर डिफरेंस कितना होता है पॉइंट फिफ्टी का, पॉइंट फाइव जीरो। और यहाँ पर भी डिफरेंस कितना होता है पॉइंट फाइव जीरो। तो ये आप याद रखिए कि जब भी आपका ए प्लस या बी प्लस रहेगा पॉइंट टू फाइव का डिफरेंस रहता है, और जब आपका ए या फिर सिर्फ बी रहता है उसमें आपका पॉइंट फाइव जीरो का डिफरेंस रहता है। और दूसरा जो होता है ये ए और बी जो होता है ये पूरे बेस से स्टार्ट होता है। जैसे देखिए बी का कितना है 2.01 से 2.50, और ए का कहाँ से स्टार्ट हो रहा है तो 3.01 से 3.50। तो ये देखिए पूरे बेस से स्टार्ट हो रहा है, 3 से या 2 से। तो जब भी कोई एकदम बेस से स्टार्टिंग करेंगे वो होगा आपका ए या बी, और डिफरेंस उनमें कितना रहेगा तो फिर पॉइंट फाइव जीरो। और अगर पॉइंट टू फाइव का डिफरेंस रहा, पॉइंट टू फाइव का अगर डिफरेंस रहा तो फिर वो ए प्लस या ए प्लस प्लस। तो ये जो सिस्टम है ये आपके एग्जाम में ऐसे आ सकता है कि ए प्लस कितना रैंकिंग में दिया जाता है या फिर ए जो है वो कितने रैंकिंग में दिया जाता है। तो एक बार आप इसको देख लेंगे तो वो काफी होगा आपके लिए।
फिर आते एनबीए पे। एनबीए का अगर फुल फॉर्म देखा जाए तो ये है आपका नेशनल बोर्ड ऑफ एक्रीडेशन। जैसे हम लोग ने पहले पढ़ा नैक के बारे में, तो वो यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस को रैंकिंग देता है, पर एनबीए जो है नेशनल बोर्ड ऑफ एक्रीडेशन, वो सिर्फ टेक्निकल कॉलेजेस को रैंकिंग देते हैं। टेक्निकल कॉलेज जैसे हो गया आपका इंजीनियरिंग हो गया, टेक्निकल कॉलेजेस में सिर्फ रैंकिंग देते। टेक्निकल कॉलेज वो होते हैं जो आप कॉलेज में पढ़ाई करने के बाद कोई जॉब के लिए सर्च करते हो, मतलब कोई जॉब में आप स्पेशलाइजेशन करते हो, वो सारे टेक्निकल कॉलेजेस में रैंकिंग कौन देता है? तो वो देता है आपका एनबीए। एनबीए भी सेम ईयर में फॉर्म किया गया था 1994 में। इसको बनाने में किसने मदद किया था? तो ए आई सी टी ई। इसका फुल फॉर्म क्या है? तो फिर टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस। एक सेकेंड मैं इसका फुल फॉर्म देख लेता हूँ, मुझे भी याद नहीं है। Full form of A I C T E, All India Council for Technical Education. तो जैसे मैंने बताया, जितने आपके टेक्निकल एजुकेशन के फील्ड होते हैं वो सारे कॉलेजेस को रैंकिंग कौन देता है? तो फिर एनबीए। और एनबीए आपका ऑटोनॉमस बन गया था सिंस द ईयर 2010। इसके बाद पढ़ेंगे हम लोग एबी के बारे में। एबी क्या है? तो ये है आपका एग्रीकल्चरल बोर्ड। तो एग्रीकल्चरल बोर्ड जो है ये बनाया गया था आपके दो साल बाद। जो दोनों हम लोग ने पढ़ा है एनबीए और एन डबल ए सी, ये दोनों बने थे 1994 में। तो उसके दो साल बाद ये बनाया गया था आपके 1996 में। इसका जो हेडक्वार्टर्स है वो है आपका न्यू दिल्ली में। एनबीए का भी हेडक्वार्टर्स आपका कहाँ है? तो ये भी है आपका न्यू दिल्ली में। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? आपका न्यू दिल्ली में। जैसे कि नाम से बहुत ज़्यादा ऑब्वियस हो रहा है कि ये किस लिए बनाया गया था, ताकि जितने भी आपके एग्रीकल्चर के बारे में जितने भी कॉलेजेस हैं जहाँ पर पढ़ाई किया जाता है, जैसे कि आप देखोगे बहुत जगहों पे फर्टिलाइजर्स के बारे में बताया जाता है कि कैसे आपका ऑर्गेनाइजेशन चलेगा, कौन कौन से क्रॉप्स कहाँ पर ग्रो किए जाते हैं, क्योंकि इंडिया क्या है, इंडिया एक एग्रीकल्चरल कंट्री है। तो यहाँ पर एग्रीकल्चर के बारे में जितने भी कॉलेजेस में पढ़ाए जाते हैं उनको रैंकिंग कौन देता है, तो फिर एग्रीकल्चरल बोर्ड। और ये किसके अंडर में आता है, तो फिर ये अंडर आता है I C A R. I C A R का फुल फॉर्म क्या है आपका, Indian Council of Agricultural Research. उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे एनसीईआरटी के बारे में। एनसीईआरटी तो कोई रैंकिंग के लिए नहीं दिया जाता है, पर एग्जाम्स में इससे काफ़ी बार पूछे जाता है, तो एक बार इसके बारे में भी देख लेंगे। एनसीईआरटी की अगर बात की जाए तो एनसीईआरटी का फुल फॉर्म क्या है आपका, National Council of Education Research and Training. तो ये मेनली आपके गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो स्कूल की ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए और स्कूल के पढ़ाई के लिए देखता है। तो आप जितने भी अगर गवर्नमेंट एग्जाम्स दोगे तो ज़्यादातर आपके एनसीईआरटी के बुक से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। इसका हेडक्वार्टर अगर देखा जाए तो ये भी आपके न्यू दिल्ली में है और श्री अरबिंदो मार्ग जो कि आपके न्यू दिल्ली में है वहाँ पर इसका हेडक्वार्टर्स है। तो ये स्कूल एजुकेशन पे मेनली काम करता है और इसके रीजनल इंस्टीट्यूट है पांच जगहों में, पहले अजमेर, शिलांग, भोपाल, मैसूर और भुवनेश्वर में। तो पांच जगहों में एनसीईआरटी, एनसीईआरटी का अगर हेडक्वार्टर देखा जाए तो वो है न्यू दिल्ली। और रीजनल सेंटर्स जो है ये पांच जगहों में अजमेर, शिलांग, भोपाल, मैसूर और भुवनेश्वर। फिर बात करते हैं सीबीएसई के बारे में। सीबीएसई की बात अगर की जाए तो इसका फुल फॉर्म क्या है, Central Board of Secondary Education. ये जितने भी फुल फॉर्म है इसे आप लोग अच्छे तरीके से याद रखिए। क्वेश्चन में बहुत बार शॉर्ट फॉर्म देते हैं, कई बार फुल फॉर्म दिया जाता है। ऐसे डायरेक्ट आपको क्वेश्चन नहीं दिया जाएगा कि सीबीएसई का जो फुल फॉर्म है बताइए, आपको क्वेश्चन में दे दिया जाएगा Central Board of Secondary Education. तो बहुत बार क्या होते हैं स्टूडेंट्स जो है कंफ्यूज हो जाता है, इसलिए मैंने दोनों ये शॉर्ट फॉर्म भी क्या होता है और फुल फॉर्म में भी आपको बता दिया। तो ये कब बनाया गया था, ये बनाया गया था आपके 1962 में। और एनसीईआरटी को कब बनाया गया था, तो एनसीईआरटी को बनाया गया था आपके एनसीईआरटी का बनाया गया था, तो इसको बनाया गया था आपके 1961 में। उसके एक साल बाद आपका बनाया गया था सीबीएसई 1962 में। इसी के साथ हम लोग का यूनिट टेन का जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। आई होप आप लोग को सबको अच्छा लगा होगा। और इसी के साथ जो KVS Madaan सर का समरी कोर्स है 6th EDITION का, वो खत्म होता है। Thank you so much video देखने के लिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए। I hope you have a nice day.